Assalamualaikum, Welcome to GFX Mentor, मैं आपका टीचर इम्रान, Illustrator में Artificial Intelligence एक्सपेक्ट नहीं किया था, लेकिन आचुका है Generative Fill जिस तरह से Photoshop में था, उसी तरह से Illustrator में आचुका है, और अब आप Text का Prompt लिख करके Generate कर सकते हैं Vector Artwork, तो आएए स्टार्ट कर देए! All right, welcome back, so Illustrator में finally आपके पास Artificial Intelligence आचुकी है और हलकी फुलकी नहीं आई, बड़ी वाली आई है, मतलब आप Text का Prompt लेकर के Artwork generate कर सकते हैं Of course, इस वक बीटा वर्जिन है, लेकिन बीटा वर्जिन अलग से डाउनलोड नहीं करना है, आपका Illustrator जो नए वर्जिन है, जैसे आप अपडेट करेंगे, उसमें ये फीचर आ चुका है, तो आईए मेरी जरा स्क्रीन पर देखें, सो फर्स्ट आफ आफ आल, मैंने simply यहां पर एक rectangle बना रखा है, जैसी आप इसको select करते हैं, आपके पास यहां पर नीचे देखें, contextual taskbar आ रहा है, यह बिल्कुल वैसे ही है, जैसे Photoshop में आता रहा है, और अब Illustrator में भी आपको यह नजर आएगा, जैसी आप इसको select करते हैं, यह contextual bar पर आप यहां देखें, generate beta लिखा वारा, तो अगर मैं इस पर क्लिक करता हूँ, यहां पर अगर आप देखें तो यह मैंने लास्ट एक camera icon generate किया था, बारहल इसको मैं हटा देता हूँ, लेकिन इससे पहले एक और चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा, और वो यह कि यहां property bar में देखें, आपके पास text to vector graphics beta लिखा वारा है, और इसके नीचे कुछ options दिये हुए, अगर आप window में जाएं और यहां पर देखें, text to vector graphic इस पर क्लिक कर दें, तो यह आपके पस यहां पर आजाएगा, वही चीज़ सेम है, कोई फर्क इतना बड़ा नहीं है, अच्छा जरूरी नहीं है कि फिर आप य और फिर यह आपको एक फूल बना करके दे देगा, बिल्कुल वैसे ही जैसे Photoshop का जिनरेटिव फिल था, थोड़ा सा टाम लेता था, और आपको तीन options मिलते थे, exactly, यहां पर भी आपको तीन options मिलेंगे, तो यह आपके पास एक flower आ रहा है, एक ही आ रहा है, एक ही आ रहा है, यह तीनों flowers इसने pink color के बनाए है, यह क्यों हो रहा है, अगर आप गौर से देखें, तो यहां उपर जो मैंने text लिखा हुआ है, यह इसी color का है, pink color का, अचा आप चाह रहे हैं कि नहीं जी हमारे इस image का कोई भी color वगरा इसमें ना आए, यहां अगर आप देखें तो यह आ आपके बारे पिंक नहीं आएंगे, तो अब हमारे पास different options आपके बारे इस तरफ आपके बास subject दिया हुआ है, and then पर आपके पास scene भी है, icon भी है, pattern भी है, let's stick to the subject right now, मैं लिख रहा हूँ यहां पर a cute puppy, and generator, जिस दो से आपने देखा हूँ, मैंने यहां पर type किया, आप चा So these are vector, मगर मैं यह चाह रहा हूँ, कि जो हमारे puppy हैं, वो मेरी मर्जी के colors के हैं, मिसाल के तोर पे, यहां पर एक यह artwork दिख रहा है, बड़ा ही colorful सा, and this is a raster image, जैसे आप यह नीचे contextual bar पर आते हैं, आपके पास यह एक button दिया हुआ, style picker, यह click करें, और इस image पर जाकर के click कर कुछ उसी style के artworks आ रहे हैं, I really like this one, and I hope आप लोगो को इसका power सामाज में आ चुका होगा, आजाएं थोड़ा सा आगे, देखें, यहां पर आमने select किया हुआ था subject, आप चाहें तो पूरा scene generate कर सकते हैं, यहां मैंने एक और rectangle बना रखा है, इस वक्त मैं scene create करना चाह रहा कि अगर आपको जाहरे मुझे वही style नहीं चाहिए, तो मैं यहां से इस button को off कर दूँगा, so यहां पर अब मैं lake with mountains in background type किया है, यहां से मैंने select किया हुआ है scene, और यह match active artboard style मैंने बन किया हुआ है, generate करें, see this, यह अब आपके पास 3 options आ रहे हैं, and I like this first one, अच्छा अब इस यहां पर अब मैं subject ले रहा हूँ, make sure कि यार यह जो आपकी description और अगर यहां पर पहले वाली लिखी हुई है, तो इसको हटा दे, मैं जादा prefer करता हूँ, यही से मैं generate करूँ, क्योंकि नहीं नीचे अगर आप type करते हैं, sometimes होता है, यहां पर कुछ और लिखा हुआ हो तो ब बना कर दे देगा, excellent, this was scene and subject and then फिर हमारे पास option आरहा है, icon का, यहां पर आजाए, icon ले ले, यहां से आप कर लें कुछ भी, for example, honey bee and of course match active off रखिएगा, तो यह हमारे पास 3 options फिर से आगए, I like this one, so यह icon logo type की चीज़े हैं, अगर आप चाहें तो बना सकता, अगर आपको watch logo, so यह basically watch के icons आपको इसने बना के दे दी हैं, वो कुछ अजीब से है, अब of course यह बीटा वर्जिन है, कुछ तो मसले होंगे, lastly, one of the best thing, pattern, अगर आप pattern जनरीट करना चाहरे हैं, तो पहले तो आप यहां से ले लें pattern, और यहां पर आगर कर के type करें, so यहां पर मैंने simply fruits select कि अचा, यहां नीचे अगर आप देखें तो आपके पास एक option आ रहा है, color control, अब आपको किस तरह के preset चाहिए, black and white चाहिए, muted colors चाहिए, cool tones चाहिए, vibrant colors चाहिए, pastel colors चाहिए, I want pastel colors, generate, हमारे fruits वाले patterns बन कर आचुके हैं, और बहुत ही जबदस किसम के हैं, अचा, by the way, यह जो already swatches में add हो चुका है, so अगर आप swatches में आते हैं, तो यह रहे है वो आपके patterns जो अभी आपको इसने बना कर दिये है, this is so amazing, this is mind blowing, let's make another space, universe, sci-fi, let's see क्या होता है, हो हो, यह अचा है, यह अचा है, अब देखें आप, so I believe के जिन्दगी आसान होती जा रही है, AI से डरो नहीं, मैं फिर कह रहा हूँ, AI से डरो नहीं, आपकी जिन्दगी आसान करने के लिए आया हुआ है, जो काम आप घंटों में करते थे, वो मिंटों में हो रहा है, so I hope आप लोगो यह वीडियो पसंद आई होगी, और इसका जरू कर ले, थैंक यू